अगला जो हमारा यहाँ पे कथन दिया गया इसमें हमें देखना है संवेग शरीर की वह दशा है। संवेग के बारे में यहाँ पे बात की गई, यहाँ पे बताया गया कि संवेग जो है, संवेग शरीर की वह जटिल दशा है जिसमें श्वास, नाड़ी तंत्र, ग्रंथियाँ, मानसिक स्थिति, उत्तेजना, अवबोध आदि अनुभूति का प्रभाव पड़ता है और जो पेशियाँ होती हैं निर्दिष्ट व्यवहार करने लगती हैं। ये कथन किसका हो जाएगा? ये कथन हो जाएगा ग्रीन महोदय का। ग्रीन का मानना था कि संवेग शरीर की वह जटिल दशा है जिसमें श्वास, नाड़ी तंत्र, ग्रंथियाँ, मानसिक स्थिति, उत्तेजना, अवबोध आदि की अनुभूति पर क्या होता है, प्रभाव पड़ता है और जो पेशियाँ होती हैं निर्दिष्ट व्यवहार करने लगती हैं। इसके फलस्वरूप यदि हम देखें तो अगला जो कथन है ये वुडवर्थ महोदय का हो जाएगा। इसमें बताया गया कि वातावरण में बेशब बाह्य तत्व आ जाते हैं। ये अभी आप देख चुके हैं, वातावरण में बेशब बाह्य तत्व आ जाते हैं जिन्होंने व्यक्ति को आरंभ करने के समय प्रभावित किया। ये डेफिनेशन किसके अनुसार है? ये परिभाषा हो जाएगी आपकी वुडवर्थ के अनुसार। तो यहाँ पे आप टिक मार देंगे वुडवर्थ महोदय के ऊपर। आगे यदि हम पढ़ेंगे तो यहाँ पे दिया गया है विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन नवीन और नवीन योग्यता, यानी जब भी आपको नवीन नवीन शब्द मिले तो वहाँ पर देखिए हर लोक हर लोक के अनुसार नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं। तो आपको सीधा हर लोक को जोड़ के किससे रखना है, नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताओं से जोड़ करके हर लोक महोदय को रखना है। और अभी आप ये देख ही चुके हैं शैक्षिक दृष्टि से जो बालक के विकास की जो अवस्थाएं होती हैं, तीन अवस्थाएं होती हैं, शैशवावस्था, बाल्यावस्था और किशोरावस्था। इसके बाद हम देखते हैं आगे की ओर बढ़ते हैं तो आगे की ओर यहाँ पर दिया गया है शैशवावस्था। जो आपका है शैशवावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है। शैशवावस्था में यदि हम प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता की बात करते हैं तो ये कौन सी व्यवस्था हो जाएगी, मूल प्रवृत्त्यात्मक जो व्यवहार होता है ये शैशवावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता मानी जाती है। इसके फलस्वरूप शैशवावस्था में सीखने की प्रक्रिया का स्वरूप होता है, यानी शैशवावस्था में सीखने की प्रक्रिया के हम स्वरूप की बात करें तो सीखने की जो प्रक्रिया होती है कैसी होती है, सबसे तीव्र होती है। इसके फलस्वरूप यदि हम यहाँ पर देखें तो अगला हमारा जो बिंदु दिया गया इसमें पूछा गया बाल्यावस्था का समय है तो पाँच से लेकर के बारह वर्ष तक का जो समय होता है ये किसका समय होता है, बाल्यावस्था का समय होता है। आगे यदि हम पढ़ें तो बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता है बाल्यावस्था में यानी बालकों में कौन सा गुण पाया जाता है, सामूहिकता का भावना पा, सामूहिकता का गुण पाया जाता है। जो बालक होते हैं ये समूह बना करके क्या कहते रहते हैं, समूह बनाकर खेलने का इनमें क्या पाया जाता है, गुण पाया जाता है। इसके फलस्वरूप यदि हम यहाँ पर देखें तो बाल्यावस्था में सामान्यतः बालक का जो व्यक्तित्व होता है ये किस प्रकार का होता है, तो बाल्यावस्था में बालक का जो व्यक्तित्व होता है ये कैसा होता है, बहिर्मुखी होता है, यानी वो दूसरों को देख देख कर क्या करता है, खेलने का प्रयास करता है, दूसरों को देख देख कर ही वह सीखता है। इसके फलस्वरूप यदि हम यहाँ पर देखें तो बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप होना चाहिए। बाल्यावस्था में शिक्षा के यदि हम स्वरूप की बात करें तो सामूहिक खेलों के द्वारा रचनात्मक कार्यों के माध्यम से ही बालक को शिक्षा दी जानी चाहिए। किस अवस्था में? बाल्यावस्था में। इसके फलस्वरूप यदि हम यहाँ पर देखें तो मानव की वृद्धि एवं विकास की जो प्रक्रिया है ये निम्न में से किस सिद्धांत पर आधारित है? तो विकास एवं वृद्धि की क्रिया को देखें तो यहाँ पे बताया जाता है विकास की दिशा का सिद्धांत, परस्पर संबंध का सिद्धांत और व्यक्तिगत विभिन्नताओं का जो सिद्धांत होता है ये मानव की वृद्धि एवं विकास की प्रक्रिया के सिद्धांत पर आधारित होती हैं। अगले यदि हम यहाँ पर कथन को देखते हैं तो अगला कथन यहाँ पर बताया गया है कि बालक की अभिवृद्धि जैविक नियमों के अनुसार होती है। ये कथन किसका है? तो ये कथन किसका हो जाएगा? हरलॉक का हो जाएगा। यानी हरलॉक के अनुसार यदि हम देखें तो बालक की अभिवृद्धि जैविक नियमों के अनुसार होती है। जैविक नियमों के अनुसार वृद्धि होती है, किसका मानना था? यह हरलॉक महोदय का मानना था। आगे यदि हम यहाँ पर देखें तो निम्न में से कौन सा कारक व्यक्ति की वृद्धि या विकास को प्रभावित करता है? तो यहाँ पर यदि देखा जाए तो वृद्धि या विकास को प्रभावित करता है तो व्यक्ति की वृद्धि एवं विकास को प्रभावित करने वाला कारक यहाँ पर बताया गया ग्रीन का। यह ग्रीन महोदय का ऐसा मानना था। नीचे आपको कथन मिलेंगे तो आप कथन को थोड़ा देख लेंगे, यहाँ पर मैंने मेंशन नहीं किया है। आगे यदि हम यहाँ पर देखें तो अगला दिया गया है पर्यावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। ये कथन किस महोदय का हो जाएगा? ये हो जाएगा रॉस का। रॉस के अनुसार पर्यावरण वह बाहरी शक्ति है जो हमें प्रभावित करती है। कथन किसका हो जाएगा? रॉस का हो जाएगा। बुद्धि लब्धि के लिए विशिष्ट श्रेय मनोवैज्ञानिक किसको जाता है? तो यहाँ पे हम देखेंगे बुद्धि लब्धि का जो श्रेय जाता है ये स्टर्न महोदय को हो जाएगा। यानी बुद्धि लब्धि के लिए विशिष्ट श्रेय स्टर्न महोदय को जाना या स्टर्न महोदय को जाता है। इसके फलस्वरूप हम यदि आगे चल, चलते हैं तो शैशवावस्था को जीवन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण काल क्यों कहा जाता है? तो यहाँ पे यदि हम देखें यह अवस्था वह आधार है जिस पर बालक के भावी जीवन का क्या होता है, निर्माण होता है। आपने कहावत सुनी, कहावत भी सुनी होगी, लड़ना के गुण पलने में दिखाई देते हैं, लड़ने के गुण पलने में दिखाई देते हैं। तो उसी के आधार पर हम समझ सकते हैं यहाँ पर कि शैशवावस्था को जीवन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण काल माना जाता है। क्यों? क्योंकि यह अवस्था का वह आधार है जिस पर बालक के भावी जीवन का क्या होता है, निर्माण होता है। आगे यदि हम देखें तो जैसे जैसे बालक की आयु का विकास होता है वैसे वैसे उसके सीखने का क्रम निम्नलिखित की ओर चलता है। तो यहाँ पर जैसे ही विकास होगा वैसे ही उसका जो विकास चलेगा, जो क्रम चलेगा सीखने का, वो सूझबूझ की ओर कैसा होता है, चलने लगता है। सूझ का सिद्धांत भी अभी आप आगे पढ़ने वाले हैं। अगला आप देखेंगे निम्न में से कौन सा कथन नहीं है, विकासात्मक संख्यात्मक हो जाएगा। निम्न में से कौन सा कथन सही है, विकास जो वृद्धि होती है ये विकास को क्या कहती है, प्रभावित करती है, तो ये आपका कथन सही हो जाएगा। जिस आयु में बालक की मानसिक योग्यता का लगभग पूर्ण विकास हो जाता है वह वायु है, तो ये आयु जो पूछी गई है जिसमें बालक की मानसिक योग्यता का पूर्ण विकास हो जाता है, ये आयु कौन सी हो जाएगी आपकी, चौदह वर्ष आयु हो जाएगी। यानी चौदह वर्ष की आयु में बालक का जो मानसिक योग्यता होती है, मानसिक योग्यता का पूर्णतः विकास देखने के लिए मिल जाता है। आगे हम यहाँ पर देखेंगे तो अगला जो दिया गया, मस्तिष्क द्वारा अपने स्वयं की क्रियाओं का निरीक्षण किया जाता है। स्वयं की क्रियाओं का निरीक्षण किया जाता है। स्वयं की क्रियाओं का निरीक्षण करना क्या कहलाता है, आत्मनिरीक्षण कहलाता है। अगला हम देखेंगे विकासात्मक पद्धति को क्या कहा जाता है, तो उत्पत्ति मूलक विधि कहा जाता है। प्रयोगात्मक विधि में सामना नहीं करना पड़ता है समस्या का चुनाव, यानी प्रयोगात्मक विधि में हमें समस्या का चुनाव नहीं करना पड़ता है। मानव विकास जिन दो कारकों पर निर्भर करता है, एक तो हो जाएगा आपका जैविक कारक और दूसरा क्या हो जाएगा, सामाजिक कारक हो जाएगा। शिक्षक बालकों की पाठ में रुचि उत्पन्न कर सकता है संवेगों से, यानी संवेगों के द्वारा जो शिक्षक होगा वो बालकों में पाठ के प्रति क्या कर सकता है, रुचि उत्पन्न कर सकता है। व्यक्तिगत भेदों का अध्ययन, व्यक्तिगत भेदों का अध्ययन और सामान्यीकरण का जो अध्ययन किया जाता है ये विभेदात्मक विधि में किया जाता है। एक माता पिता के अलग अलग रंग की संतान होती है, क्यों? क्योंकि जीव कोश के कारण ऐसा होता है। बाल विकास को सबसे अधिक प्रेरित करने वाला प्रमुख घटक हो जाएगा बड़ा भवन, यानी बड़े भवन में जहाँ पर अनेक अनेक लोग रहेंगे तो उनको देख देख कर बालक क्या करेगा, सीखेगा, जिसमें जिस कारण उसमें क्या होगी, विकास की क्रिया होगी। तो एक बड़ा भवन बालक को क्या करता है, विकास को अधिक प्रेरित करता है। बाल विकास को प्रेरित करने वाला घटक नहीं है, परिपक्वता नहीं है। वातावरण के अंतर्गत आते हैं तो हवा, प्रकाश और जो जल होते हैं ये वातावरण के अंतर्गत आते हैं। कितने माह का जो शिशु होता है ये पूर्ण व्यक्ति की मुख मुद्रा को पहचानने लगता है, तो चार से पाँच मास का जो चार से पाँच मास या चार से पाँच माह का जो शिशु होता है ये व्यक्ति की मुख मुद्रा को पहचानने लगता है। यानी मुख मुद्रा का मतलब हो जाएगा वह माता पिता, अपने माता पिता और अपने नज़दीकियों को पहचानने लगता है। मानसिक विकास के लिए अध्यापक का कार्य है तो बालकों को सीखने के पूरे पूरे अवसर प्रदान करना चाहिए। छात्र छात्राओं के शारीरिक स्वास्थ्य की ओर पूरा पूरा ध्यान देना चाहिए। व्यक्तिगत भेदों की ध्यान, व्यक्तिगत भेदों की ओर ध्यान देते हुए उनके लिए समुचित वातावरण की व्यवस्था करनी चाहिए। शैशवावस्था होती है तो जन्म से लेकर के सात वर्ष तक की जो आयु होती है लगभग वो शैशवावस्था के अंतर्गत आती है। कहीं कहीं आपको छः वर्ष भी देखने के लिए मिलेगा। वाटसन ने नवजात शिशु में मुख्य रूप से किन संवेगों की बात की है तो भय, क्रोध और स्नेह, ये वाटसन के अनुसार शिशु में मुख्य तीन संवेग बताए जाते हैं। माता पिता के बच्चे उनके विपरीत विशेषताओं, विपरीत यानी प्रत्यागमन हो जाएगा, विपरीत विशेषताओं वाले विकसित होते हैं। तो यहाँ पर कौन सा सिद्धांत लागू होता है, प्रत्यागमन का सिद्धांत लागू होता है। अब हम देखेंगे समानता के नियम के अनुसार माता पिता जैसे होते हैं, जो बच्चे होते हैं वो माता पिता के जैसे ही होते हैं, यानी कैसे होंगे, जैसे माता पिता होंगे वैसे ही उनकी संतानें होंगी। ये समानता का सिद्धांत कहता है। शिशु का विकास प्रारंभ हो जाता है तो गर्भकाल से ही हो जाता है। सामाजिक स्थिति वंशानुक्रमणीय होती है। बालक की मूल शक्तियों का प्रधान कारक है तो यह वंशानुक्रम हो जाएगा। वंश का बुद्धि पर प्रभाव देखने के लिए सैनिकों के वंशज का अध्ययन किया गया तो यह गोडार्ड महोदय के द्वारा वंश पर बुद्धि के प्रभाव को देखने के लिए सैनिकों के वंशजों का क्या किया गया, अध्ययन किया गया। मूल प्रवृत्ति का प्रतीक होता है तो संवेग हो जाएगा। बाल विकास की दृष्टि से सर्वाधिक समस्या का काल है शैशवावस्था को बताया गया है। और सबसे सबसे कठिन काल, सबसे कठिन काल क्या हो जाएगा, किशोरावस्था हो जाएगा। बाल विकास की अवस्था से संवेगों से संबंधित हो जाएगा। और बालक की अभिवृद्धि जैविकीय नियमों के अनुसार होती है, कथन किसका है, क्रोगमैन के अनुसार। क्रोगमैन का कहना था कि जो बालक की जो अभिवृद्धि होती है ये जैविकीय नियमों के अनुसार होती है। बालक के विकास को जो घटक प्रेरित नहीं करता है, तो वंशानुक्रम और वातावरण दोनों ही घटक बालक के विकास को प्रेरित नहीं करते हैं। इसको थोड़ा सा आप देख लेंगे इस वाले बिंदु को। किसके विचार से शैशवावस्था में बालक प्रेम की भावना काम प्रवृत्ति पर आधारित होता है, तो फ्रायड हो जाएंगे। जहां पर भी आपको काम प्रवृत्ति मिले फ्रायड के ऊपर आपको टिक लगाना है। वंशानुक्रम माता पिता से संतान को प्राप्त होने वाले गुणों का नाम है। यह परिभाषा किसकी है, रूथ बेनेडिक्ट के अनुसार। यदि हम देखें तो रूथ बेनेडिक्ट का मानना था कि वंशानुक्रम माता पिता से संतान को प्राप्त होने वाले गुणों का नाम है। विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं जब भी आपको मिले तो ये हर लोक में मिलती हैं। हर लोक में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं हो जाएंगी। वातावरण वह बस प्रत्येक वस्तु है जो व्यक्ति के जीन्स के अतिरिक्त प्रत्येक वस्तु को प्रभावित करती है। जीन्स के अतिरिक्त यानी यहाँ पे हो जाएगा एनास्टासी हो जाएगा। जीन्स के अतिरिक्त का जो संबंध है ये किससे है, एनास्टासी से हो जाएगा। वंशानुक्रम हमें विकसित होने की क्षमता प्रदान करता है, यह कथन किसका है, लैंडिस का हो जाएगा। तो लैंडिस के अनुसार वंशानुक्रम हमें विकसित होने की क्या कहता है, क्षमता प्रदान करने का कार्य करता है। इसके फलस्वरूप यदि हम देखें तो जीवन की प्रत्येक घटना का वंशानुक्रम एवं वातावरण से किस विद्वान ने संबंधित किया, तो पेज एवं मैकाइवर वंशानुक्रम और वातावरण के सिद्धांत से जीवन की प्रत्येक घटना को संबंधित करते हैं। यह मत किसका है, शिक्षक को अपने कार्य के सफल संपादन के लिए व्यवहारिक मनोविज्ञान का ज्ञान होना चाहिए, यह मानना था मॉन्टेसरी का। मॉन्टेसरी ने क्या किया था, मैडम मारिया ने मॉन्टेसरी।